मैं यतिवर्य कुमार विजय आज आपको ज्योतिष के जानकारी के विषय में इस वीडियो के अंतर्गत मैं आपको शनि और मंगल से प्रभावित राशियों के विशेष लाभ के या उनके बारे में बताऊँगा कि मकान, भूमि, संपत्ति, मेष राशि है, वृश्चिक राशि है, <clears throat> मकर राशि है, धनु कुंभ राशि है, इन राशि वालों के भाग्य में बहुतायत में होती है। अगर हम ये देखें कि जीवन के अंदर बहुत से लोग ऐसे होते हैं, भाग्यशाली होते हैं वो, कि उनको कोई बड़ा काम, मेहनत का काम करना ही नहीं पड़ता है। और बहुत सो, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो जीवन भर खूब प्रयास करते हैं, खूब मेहनत करते हैं, बावजूद उस मेहनत के या प्रयास के वह कोई बहुत बड़ा अधिक जीवन में हासिल नहीं कर पाते। लेकिन कुछ राशियाँ ऐसी है शनि और मंगल की, मैंने आपको बताया, मेष राशि है, वृश्चिक राशि है, मकर राशि है, कुंभ राशि है, इन राशियों पर मंगल की और शनि देव की कृपा दृष्टि हमेशा बरसती रहती है और इस वजह से इस इन राशियों के जो जातक होते हैं उनके पास संपत्ति या फिर अधिकार अधिक इनको मिलते हैं। अगर मेष राशि, वृश्चिक राशि, मकर राशि और कुंभ राशि वालों के अलावा बाकी जो राशियाँ हैं, वृषभ है, मिथुन है, कर्क है, सिंह है, कन्या है, तुला है, मीन है, ऐसी राशि में भी अगर शनि या मंगल बलवान होकर बैठ जाए या बल ऊंच का होकर बैठ जाए तो इन राशियों वालों को भी अच्छा खासा लाभ देते हैं। लेकिन आ, मंगल जहाँ भी शनि के साथ में रहता है आ, उस कुंडली को थोड़ा अलग से अगर समझ कर देखेंगे तो यह पाएँगे कि जिसकी कुंडली में शनि और मंगल साथ में बैठते हैं उस कुंडली के जातक को थोड़ा सा विशेष जीवन में अलग से लाभ मिलता है। हालाँकि शनि और मंगल का आपस में बैठना एक अशुभ योग बनाकर जीवन में ऑपरेशन आदि के योग को भी सर्जित कर देता है। तो शनि और मंगल की विशेषता यही है कि दोनों जिस पर मेहरबान हो जाते हैं उनका जीवन बहुत अच्छा सुख सुख और समृद्धिशाली बना देते हैं।
अब देखते हैं कि मेष राशि जो है, यह, ये जिस भी क्षेत्र में मेष राशि के जातक होते हैं, ये जिस भी क्षेत्र में जाते हैं, ये अपना खुद का अपना दबदबा बनाकर या अपना वर्चस्व कायम कर लेते हैं। इससे जो सामने वाले होते हैं, वह इनके प्रभाव के अंदर या इनके अंडर के अंदर रहकर अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। इसके अलावा लोग इनके ऊपर सबसे ज़्यादा भरोसा भी करते हैं कि मेष राशि मंगल की राशि और मंगल की राशि के जो जातक होते हैं, वह सबसे ज़्यादा लोगों के विश्वास पात्र और विश्वसनीय होते हैं। अगर मेष राशि के मेष राशि में मंगल उच्च का हो या और अधिक बलवान हो तो समझो कि मेष राशि के जातक है, वह जीवन में जन्म से लेकर अंत समय तक संपत्तिवान और बहुत बलशाली बाहुबली की तरह अपना जीवन दबंगाई से व्यतीत करते हैं। इसी प्रकार से वृश्चिक राशि वाले भी भाग्यशाली होते हैं, क्योंकि वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल है और मंगल राशि वाले दूसरे नंबर के बारह राशि के अंदर मेष के बाद में वृश्चिक राशि वाले ही ऐसे लोग हैं जो ज़्यादा खुश नसीब रहते हैं या उनका ज़्यादा वर्चस्व बना रहता है। वृश्चिक राशि के जातक जीतने के लिए ही बने हुए होते हैं, यानी कि उनको हर क्षेत्र में अगर वृश्चिक राशि के जातक मन में यह ठान ले कि मेरे को यह काम करना है तो फिर उस काम को वो करके ही मानते हैं। इस प्रकार के वह अड़िग स्वभाव के, अड़िग इरादों वाले लोग होते हैं, मज़बूत इरादों वाले लोग होते हैं, वो वृश्चिक राशि वाले होते हैं। इन्हें हमेशा वफादारी की उम्मीद रहती है। जब मंगल की राशि के लोगों पर आम लोग जो दूसरी राशि वाले हैं, वह बहुत ज़्यादा भरोसा रखते हैं कि यह आदमी हमारा रक्षक है। तो ऐसी स्थिति में वृश्चिक राशि वालों के मन के अंदर हमेशा यह भावना रहती है कि मैं जिस तरह से लोगों के प्रति ईमानदार हूँ, वफादार हूँ अपने कामों के प्रति, लोगों की जिम्मेदारियों के प्रति, इसी प्रकार से सामने वाला भी मेरे प्रति जिम्मेदार रहे और मेरे प्रति वफादार रहे। अगर सामने भी इनको कोई वफादार मिलता है, तब इनका जो जीवन है वह तो खुश होता ही है और इसके अलावा इनका और वर्चस्व बढ़ता है और इनका प्रभाव बढ़ता है। वृश्चिक राशि के जातक होते हैं, वह प्रतिबद्ध होते हैं किसी भी काम को, किसी भी चुनौती को स्वीकार करने के लिए, किसी से टकराने के लिए। बस उनको मौका मिलना चाहिए कि कोई उनको ललकारे।
ललकारे भले किसी और को, और अगर ये वहाँ पर हैं, कोई नहीं बोलेगा तो ये अपना आप ही बीच में आकर उस चुनौती को स्वीकार कर सकते, कर लेते हैं या उनसे टकराने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। ये मंगल की राशि के यानी कि मेष और वृश्चिक राशि के लोग जो कहते हैं उसको करके दिखाते हैं। यह इन लोगों की खूबी होती है। यह बात इनको एक विशेष प्रकार का दर्जा समाज में, परिवार में या ये जहाँ भी काम करते हैं इनको दिलवाता है। वृश्चिक राशि के जो जातक होते हैं अपने जीवन में अमूमन भाग्यशाली ही सिद्ध होते हैं। इनकी जिंदगी में खुशियाँ बिछी रहती है, लेकिन अगर मंगल के राशि वालों का जो वैवाहिक जीवन रहता है वह अगर नव पंचम वाला योग ना हो, द्वादश वाला योग ना हो, और या फिर ऐसे कोई जिनके गुण नहीं मिले हो, इस प्रकार के अमेल विवाह अगर हो जाते हैं तो इनका जरूर विवाह खंडित हो जाता है, वरना इनका वैवाहिक जीवन खूब खुशियों से भरा, संपन्नता से भरा, सुख समृद्धि से भरा, ऐश्वर्य से भरा ही होता है। इनकी जो जिंदगी होती है उसमें खुशियां हमेशा बिछी रहती है और इनको अवसर मिले या न मिले, ये हमेशा अवसर को बनाना जानते हैं कि इनका जीवन कैसे खुश हो सकता है। इसी प्रकार से यह दुश्मनों के लिए तो जहर या कहर बनकर, मतलब इनको कह सकते हैं कि ये दुश्मनों के लिए कहर का रूप बनकर ऐसा बरसते हैं कि सामने वाला दुश्मन या तो भाग जाता है या इनकी अधीनता भी स्वीकार कर लेता है। दुश्मनों के लिए मंगल की राशि वाले लोग ज़्यादा खतरनाक सिद्ध होते हैं। यह किसी से दुश्मनी करते नहीं है, अगर करते हैं तो फिर पीछे नहीं हटते। जो भी परिणाम हो उस परिणाम को भुगतने के लिए यह अपने आप को हमेशा तैयार रखते हैं। ज़्यादातर देखा गया है कि राजपूत जाति में जितने भी लोग बड़े हुए, तलवार के धनी हुए या जागीरदार हुए या राजा महाराजा हुए, उनका मंगल हमेशा ही बलवान रहा है। ऐसे लोगों ने हमेशा धरती के ऊपर राज किया है। इसके अलावा भी कई और जातियों के लोगों के अगर कुंडली में मंगल बलवान रहे तो उन्होंने भी खूब राज किया है। कहने का मतलब कि मंगल की राशि के लोग हमेशा ही एक छत्र अपना वर्चस्व कायम करके रहते हैं। इस प्रकार से अगर देखें तो शनि की जो मकर राशि है, कुंभ राशि है, यह भी भाग्यशाली लोगों के ही होती है।
भाग्यशाली होने की लिस्ट में अगर मेष और वृश्चिक राशि के बाद में देखें तो तीसरी राशि आती है मकर राशि। इस राशि का स्वामी शनि है। यह राशि व्यक्ति को चालाक और धनवान तो बना देती है। इस राशि के लोग अपने विषय में अपने अपने हुनर में बहुत माहिर होते हैं। मकर राशि के लोग दुनिया में अपनी जगह खुद बनाकर रहते हैं। जिस प्रकार से मेष राशि या वृश्चिक राशि के, मंगल की राशि के लोग अपना वर्चस्व खुद बनाते हैं, इसी प्रकार से शनिदेव की राशि के, मकर राशि के लोग भी अपना वर्चस्व खुद बनाकर समाज में, धरती पर या शहर में रहते हैं। इन्हें किसी भी सामाजिक सीमाओं के अंदर या किसी प्रकार के बंधन के या दायरे में बांधना मकर राशि और कुंभ राशि वालों को थोड़ा मुश्किल होता है। मकर राशि विशेषकर मकर राशि वालों को बाँध कर रखना थोड़ा मुश्किल होता है। ये अपनी सीमाओं को तोड़कर, अपनी हद को तोड़कर, अपनी मर्यादा को तोड़कर ये कभी भी कुछ भी कर सकने की ताकत में रहते हैं या अपने तैयारी में रहते हैं। इनको शनिदेव की हमेशा कृपा मिलती रहती है और शनि की कृपा मिलती है, इसलिए इनके अंदर एक प्रकार का विशेष तेज उत्पन्न होता है और ये अपना ही दायरा हमेशा बढ़ाने के अंदर लगे रहते हैं। ये किसी की दासता कभी स्वीकार नहीं करते। इनका जो स्वभाव होता है वह स्वच्छंद रहता है। ये लोग चाहे कमी इनको रहेगी, तंगी रहेगी, उसको भी ये खुशी खुशी स्वीकार कर लेंगे। लेकिन अगर कोई सुख संपत्ति के साथ में इनको दासता करवाना चाहे तो मकर राशि के लोग नहीं करेंगे। अचानक इनको सफलता जीवन के मध्य में या जीवन के अंत के समय में इनको थोड़ा विशेष लाभ रहता है, सफलता भी मिलती है। हमेशा ये बुद्धिमानी से काम करने को ही महत्व देते हैं। ये ताकत को या और किसी प्रकार के बल को, जैसे पैसे का बल है, रूप का बल है, किसी बड़े पद ओहदे का बल है, ये इस प्रकार के बल का प्रयोग करके आगे नहीं बढ़ेंगे। यह अपने बुद्धिमानी, बुद्धि चातुर्य से और अपने विशेष स्वभाव के कारण आगे बढ़ते हैं। इसी प्रकार से कुंभ राशि के जो लोग होते हैं, वह भी शनि प्रभाव, शनि की राशि वाले हैं। इनको भी मकर राशि की तरह स्वभाव ठीक रहता है, इनका शांत रहता है। दूसरे राशि वालों की तरह, एक विशेषकर मंगल की राशि वालों की तरह इनका स्वभाव तेज नहीं होता, लेकिन मंगल की राशि वाले अपने बल पर भरोसा करते हैं और शनि की राशि वाले अपने बुद्धि और मेहनत के ऊपर ज़्यादा भरोसा करते हैं। इनकी बुद्धि हमेशा से ही बड़े बड़े तर्कों को बड़े बड़े मसलों को बड़े बड़े उलझे हुए मामलों को आसानी से हल कर देती है, सुलझा देती है। इस प्रकार के लोग ज़्यादातर राजा महाराजा या सरकार के अंदर सचिव या सलाहकार आदि इस प्रकार के ओहदे पर या पद पर नियुक्त किए जाते हैं। कुंभ राशि के लोग शांत होते हैं, मित्र स्वभाव मित्र मित्र स्वभाव वाले होते हैं, सबके साथ सहयोग करते हैं और विशेषकर ये परिवार के प्रति किसी भी वफादार होते हैं, परिवार के प्रति किसी भी तरह की कोई विरोधियों की हरकत को तुरंत भाप जाते हैं तो ये रक्षण करने के लिए सबसे पहले ये आगे आते हैं और परिवार के लिए कुछ भी करने को हमेशा तैयार रहते हैं। तो आज मैंने आपको मंगल और शनि की राशि के जातकों के या राशि के बारे में बताया कि इस प्रकार के लोगों को कैसे राशि के स्वामी का आशीर्वाद और फल मिलता है। तो आगे मैं आपको गुरु और चंद्र के राशि के लोगों के विषय में भी जानकारी दूँगा कि गुरु और चंद्र के राशि के जातक किस प्रकार से अपने क्षेत्र में कैसे अलग महत्वपूर्ण अपना स्थान रखते हैं। जय जिनेन्द्र।